है दोस्तों, welcome to Ayurveda care channel. बारिश का मौसम शुरू होने जा रहा है और यह वह मौसम है जिसमें हम सबसे ज़्यादा बीमार होने की आशंका रहती है। तो आइए देखते हैं हमारे प्राचीन ऋषि मुनियों ने वो कौन से आहार विहार या खान पान रहन सहन बताए हैं जो इस मौसम में हमें बीमारी से बचाते हैं। यह वर्णन ashtang hruday के ritucharya अध्याय से लिया गया है। तो आइए जानते हैं वर्षा ritucharya के बारे में। ग्रीष्म ऋतु के वजह से हमारा शरीर दुर्बल होता है, जिससे हमारी जाठराग्नि या पाचन शक्ति भी कमजोर हुई होती है। वर्षा ऋतु में बारिश के वजह से वात, पित्त और कफ के दूषित हो जाने पर हमारी जाठराग्नि और कमजोर पड़ जाती है, जिससे हम बीमार पड़ते हैं, ऐसा आयुर्वेदीय शास्त्रकारों का मानना है। इस स्थिति से बचने के लिए आहार विहार त्रिदोषों का शमन करने वाला होना चाहिए। इसके लिए हमें पहले किया हुआ अन्न का सही से पाचन होने के बाद ही भोजन करना चाहिए। भोजन में पुराने जौ, गेहूं या चावल का इस्तेमाल कीजिए। अगर आप मांसाहारी हैं तो अच्छी प्रकार से पकाए गए मांस रसों का सेवन कीजिए। शाकाहारी व्यक्ति के लिए मूंग, मसूर जैसे दालों का सेवन, मधु यानी शहद, पुराने आसवारिष्ट और काला नमक युक्त पंचकोल यानी पिप्पल, पिप्पली मूल, चव्य, चित्रक, मुस्ता इनके चूर्ण को आहार में मिलाकर सेवन करें। बारिश के दिनों में वर्षा का जल जो आकाश से सीधे गिरे पात्र में जमा किया हुआ हो, उसका सेवन करना बहुत ही लाभदायक है। वर्षा के अतिरिक्त अन्य जल अगर पीना हो तो उसको उबालकर ठंडा किया हुआ ही पिए। इस ऋतु में खट्टे पदार्थों का सेवन कदापि ना करें। नदी के जल का सेवन सीधे न करें, उसको उबाल के ही लें। मट्ठा या छाछ न पिएं। सत्तू का सेवन ना करें। दिन में कदापि न सोएं। अधिक परिश्रम ना करें और इस ऋतु में पड़ने वाले धूप से अपने शरीर को बचाएं। कीचड़ में नंगे पैरों से न चलें और शरीर पर सुगंधित द्रव्य या इतर का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए। इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ रोचक जानकारी लेकर। तब तक हमारे साथ बने रहिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, अगर आपके कुछ प्रश्न हो तो कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वीडियो शेयर कीजिए। धन्यवाद।